आज हमारे बीच में चार महत्वपूर्ण फिल्मों के डायरेक्टर हमारे साथ हैं आप लोगों से बातचीत करने के लिए, आप लोगों से जो भी जानकारियां होंगी उसको साझा करने के लिए। इस बावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में ये फिल्में ऑलरेडी स्क्रीन हो चुकी हैं। कल काफ़ी लोगों ने इंटरेस्ट शो किया है और काफ़ी भीड़ थी, जिसको देख करके हम भी थोड़ी बहुत फिल्में ज़्यादा नहीं देख पाए। तो इनका हम परिचय कराएंगे डायरेक्टर्स का और उनकी थोड़ी फिल्मों के बारे में, और उसके बाद आप लोग, मैं रिक्वेस्ट करूंगा वन बाय वन कि they will also speak about their films and अपने बारे में भी। बाकी उसके बाद जब होगा तो आप लोग अपने सवाल भी पूछ सकते हैं। फिल्मों के जिन पे संबंधित लोग भी कुछ लोग हैं, अगर उनको भी इच्छा होगी कुछ बात करने की तो वो भी बात की जा सकती है। तो सबसे पहले हमारे बीच में एक महत्वपूर्ण फिल्म है बंगला नितांतोई सहज सरल, आ, उसके डायरेक्टर सत्राजित पॉल जी हमारे बीच में हैं और इन्होंने कई शॉर्ट फिल्में की हैं, कई डॉक्यूमेंट्रीज बनाई हैं, लेकिन फिल्म का डायरेक्शन पहली बार किया है। ये नितांत सहज सरल इनकी फिल्म है, जिसका मतलब होता है कि एकदम सहज सरल। सर है भी सरल, मिलजुल के भी हमने बातचीत की तो एकदम सरल लगे। इनकी ये जो फिल्म है इसकी कहानी वेस्ट बंगाल के किसी रूरल एरियाज के स्मॉल कस्बे में एक आइसक्रीम सेलर की कहानी है। तो एकदम सरल सा टॉपिक उन्होंने उठाया है और आपके प्रोड्यूसर भी यहीं पे हैं, आपने जैसा बताया, आप भी अगर बात कर सकेंगे तो इस सरल चीज के बारे में सर अपना बताएंगे। दूसरे हमारे साथ हैं निखिल महाजन जी, जिन्होंने एक गोदावरी फिल्म बनाई है। गोदावरी जो लाइफलाइन है वेस्टर्न इंडिया की, नदी के इर्द गिर्द रहने वाले लोगों के जीवन के इर्द गिर्द कहानी घूमती है, उसके कॉन्फ्लिक्ट्स, उसमें जो प्रॉब्लम्स आई हैं। और इसने इनकी ये, ये जो फिल्म है वैंकूवर में वर्ल्ड प्रीमियर में कनाडा में शो हो चुकी है, इंटरनेशनल कई जगहों पे जा चुकी है और यहाँ भी इंटरनेशनल रन में शामिल है। और ये कहानी एक ऐसे लैंडलॉर्ड की है जो अब केवल अपनी ज़मीन जो है उसका किराया वसूलता है और ज़मीन, घर, जो भी चीज़ें हैं, लेकिन वो उसको सहेज के रख नहीं पा रहा है। तो जो परंपरा और आधुनिकता के बीच का जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको इन्होंने लेके सामने आपके बीच आए हैं और उस किराया लेने वाले के जीवन कितना उधेड़बिन में है उसके बारे में सर बताएंगे अभी।
तीसरी फ़िल्म है डोल्लू, जो कन्नड़ा फ़िल्म है। ये भी कमोबेश शहर और गाँव के बीच में तनातनी है। एक डोलू जो परंपरागत ड्रम बजाने वाले ढोल, ड्रम, जो परंपरागत वाद्य की चीज़ें होती थी, उसको बजाने वाले शहर चले जाते हैं जीविका की तलाश में कमाने खाने के लिए। लेकिन उनके जीवन में कैसे परिवर्तन आते हैं और जब उनको याद आता है कि हमारे गाँव में साल में एक त्यौहार होता था जिससे वो सीखे थे, बड़े थे, वो उनको किसी तरह से आकर्षित करता है, उसके इर्द गिर्द कहानी बढ़ती है आगे। अब उसके बारे में सर बाद में बताएँगे। चौथी फ़िल्म हमारे बीच में है गुजराती। ये पूरा देश का पूरा हम आपको भ्रमण करा देंगे आज। जिसमें ये फ़िल्म है इक्कीसवीं टिफ़िन। ये भी कुछ इसी तरह के है, बीस टिफ़िन तक तो ज़िंदगी, एक टिफ़िन चलाने वाली एक महिला है, जो माँ भी है, बेटी भी है, सारे उसके कैरेक्टर हैं लेकिन उसका अपना नाम नहीं है। लेकिन इक्कीसवीं टिफ़िन जब उसकी शुरू होती है, एक लड़का, एक जो भी नौकरी करने वाला किसी रूप में इक्कीसवीं टिफ़िन के लिए रिक्वेस्ट करता है, वो मना होता है, लेकिन वो अपनी इस तरीके से पेश करता है कि उसके जीवन में फिर कि इक्कीसवीं टिफ़िन के लिए वो राजी होती है कि ठीक है वो भी बनाएगी। तो ये इसके कहानी लेखक हैं राम मोरी सर हैं आप, जिनकी चौदह कहानियों का संग्रह था, ये साहित्य अकादमी से पुरस्कृत कहानी थी। इन चौदह में से दूसरी कहानी आपने उठाई है जो इक्कीसवीं टिफिन के बारे में है, और सारी कहानी कहानी जो है इसी के इर्द गिर्द, इक्कीसवीं टिफिन में एक महिला के इर्द गिर्द जो उसकी बेटी के एंगल से देखने का प्रयास है। इन सब चीज़ों के बारे में हम सबसे पहले आ, मैं रिक्वेस्ट करूंगा सहज सरल और नितांत ही सहज सरल के डायरेक्टर सर की kindly address the gathering sir.
नमस्कार, मेरा नाम सत्राजित पॉल है। मैं नॉर्थ बंगाल से हूँ, कुच बिहार डिस्ट्रिक्ट का एक छोटा सा गांव हल्दीबाड़ी से। मैंने कभी सोचा नहीं था कि कभी मुझे ऐसा मौका मिलेगा कि मैं पिक्चर बनाऊंगा, मूवी बनाऊंगा, क्योंकि बचपन से मैं तो थिएटर करता था और मेरा कॉलेज भी विश्व भारती से ड्रामा के ऊपर ही मैंने ग्रेजुएशन किया था। तो बचपन से मैंने थिएटर थिएटर ही करता था, एक्टिंग करता था और ऐसा सोचता था कि मुझे एक्टर बनना है। तब मैं दो तीन ड्रामे लिखा था। उसके बाद मेरा एक सर ने मुझे बोला कि तुम्हें लिखना चाहिए, तो मैंने लिखना शुरू किया। मैंने कुछ सीरियल में एज ए राइटर काम किया, असिस्टेंट डायरेक्टर के साथ भिड़ गए, इस डायरेक्टर के साथ असिस्ट किया। उसके बाद ये कहानी मैंने 2015 में लिखा था।
मैंने किसी को सुनाया भी नहीं था, क्योंकि मुझे हमेशा डर लगता था कौन सुनेगा ऐसा कहानी, ये एक आइसक्रीम सेलर का कहानी है, इन लोगों के बारे में तो कोई सुनना भी नहीं चाहता। लेकिन ये जिन जिन लोगों के बारे में मैंने अपने फिल्म में बताया कि इन सब लोग को मैं बचपन से देख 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 के बड़ा हुआ हूँ। ये जो आइसक्रीम सेलर, मैं जब पाँचवीं में पढ़ता था स्कूल में, तो एक बंदा आता था साइकिल लेके, एक बक्सा होता था साइकिल के कैरियर में, उसमें स्टिक लगा के वो आइसक्रीम बेचता था। तब से इन लोगों को मैंने देख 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 के बड़ा हुआ। अब वो वो बंदा अभी भी आता है मेरे स्कूल के सामने। तो मेरा कहानी एक ऐसे ही एक किरदार के ऊपर है जो आइसक्रीम बेचता है, तो शहर के नॉइस से दूर भाग के वो गांव में जाता है। उसका ये शोर उसको अच्छा नहीं लगता, उसको एक मेले के बारे में पता चलता है। ऐसा नहीं कि वो, वो बेचकर ही अपना रोज़गार करे, ऐसा नहीं है। उसके ज़िंदगी में कोई एम नहीं है, कोई मोटो नहीं है। बस वो जाता है, गांव में घूमता है, कहीं बैठता है, अगर बेचने का मन किया तो बेचा, नहीं मन किया तो नहीं बेचा। तो एक दिन उसको ऐसा एक मेले के बारे में उसको पता चलता है, तो उसने सोचा कि चलो घूम के आते, लेकिन वो पहुंच नहीं पाता वहाँ पे। यही कहानी है मेरा।
तो बाकी चीज़ें भी अभी आएंगी, कहानी क्यों कैसे फिल्मों के बारे में। मैं गोदावरी के director sir Nikhil Mahajan sir से रिक्वेस्ट करूंगा, kindly address the sir about film, about yourself and your other films also please.
Hello, thank you all for coming. Uh, ये बहुत पोस्ट कोविड uh, सब नया नया अलग सा लग रहा है। It's nice to see everybody in person. I made my first film in 2013. It was a film called Pune 52. Um, I followed it up with another film called Baji, and this is my third feature film, um, which I made after a gap of 6 years. Um, in the middle, 17th August, uh, 2020, we lost a very, very dear friend, mentor, and, uh, one of the most talented, uh, filmmakers in India, Mr. Nishikant Kamath. Um, he was very close to all of us, and, uh, uh, the lead actor of this film, Jitendra Joshi, and I, um, decided on that day to, uh, make a film for Nishi sir, and this is that film. So, मतलब कहानियाँ तो क्या दुनिया में छह ही है यार, हमने क्या अलग बनाई होगी, है ना? But I think it is, uh, showing a part of a world, जो नासिक शहर है, पुराना जो नासिक है, और जहाँ पे बहुत पुराने, um, uh, वाड़ा बोलते हैं मराठी में उसको, which is like, uh, houses, really old traditional houses. Um, अभी बहुत ये सब घर जो है बहुत पुराने हो रहे हैं, सब टूट फूट रहा है। ये सब बैकड्रॉप में एक बंदा है जिसको मौत के बारे में कोई चीज़ पता चलती है खुद के, एंड उसके ऊपर उसका एक जर्नी शुरू होता है कि उसको अपनी फैमिली को सेट करना है, सब कुछ करना है ठीक से, and at the same time अपनी परंपरा जो है, अपना धरोहर जो है, उसको सबको संजो के रखे हुए कुछ अचीव करना है ज़िंदगी में। तो ऐसे एक आदमी की एक कहानी है। फिल्म जल्द ही रिलीज़ भी होगी थिएट्रिकली। बाकी आप जैसे पूछे मैं आपको बताऊंगा। Thank you.
Uh, thank you, sir. Now I request uh, um, Sagar Puranik sir to kindly address the gathering about Dollu.
Namaste, everybody. I'm uh, Sagar Puranik, director of the film, uh, Kannada film Dollu. I would first like to start by paying my respect to Puneeth Rajkumar sir. He was a pillar of our Kannada industry. He was very close to our uh, team, to my producer. Uh, the it's it's an unbearable loss, and and my pranams to Karnataka Ratna Appu sir. I've been an actor, director. Uh, I've been an actor since my childhood. I've been acting in tel- uh, Kannada television shows, and uh, I've done about eight, nine television shows. I've uh, acted in about two films. I slowly uh, started ge- getting into direction by being an associate director, assistant director. I did corporate films, documentaries, and then I finally directed a short film on uh, the Indian Army and Bhagat Singh. Uh, it's called Mahan Hutatma. It won a special mention at the National Awards, 66th National Awards. And uh, right after I did that, uh, it was noticed by a very popular director in the Kannada film industry. His name is Pawan Wadeyar. Uh, Pawan sir uh, really loved my work and uh, he offered uh, to make a film, to produce a film for me. And at the same time, Kunita is an indigenous folk art form uh, from Karnataka. It's live, which which inspired me uh, to imagine how it would uh, sound in a uh, cinema hall. That was one aspect. Another aspect was urbanization. Uh, urbanization is a really important uh, issue. It's a global issue. So I chose urbanization, and uh, this film is about how urbanization has affected indigenous folk art forms. People are migrating to bigger cities in search of livelihood, which is not wrong. But in, in that process, what is happening is that we are forgetting our traditions, our cultures.
So this film talks about that. It talks about this main line, which is art has no rules. There are no rules and regulations for art. So, uh, how the protagonist, uh, fights hard to keep his team intact, and when they all migrate to different states and different cities, what he does next and how he changes the entire village's culture, traditions going against the society is what makes the film, uh, Dollu. And, uh, Dollu opened up in, uh, Kaleidoscope Boston Film Festival. It won, uh, Best Film. It won, uh, Technical Excellence, 2 awards in, uh, Boston. It's also being featured in Dhaka International Film Festival. And in, uh, it's, it's so it's such a great it's great honor to be, uh, part of IFFI, because since about 3-4 years I've been coming to IFFI as a, as a guest. I've been paying for my pass, and, and today you know I've been invited to stay, and it, it, it feels great. Very I'm very thankful to the organizing committee, the juries, and everybody for liking our film. It's, it's, it's team effort. There was a lot of too many people involved in making this film. Uh, so Dhaka, and then, um, it also won the Dada Saheb Phalke, uh, uh, DSK Trust ka Best Kannada Film in, uh, Indian International Film Festival in Bangalore. And, um, there's some more. And, um, I, I hope you all get to watch the film. And, uh, thank you for coming here. It, it means a lot to us. Thank you so much.
Thank you sir. Now I request Vijay Giri Baba sir, एक इनकी फिल्म गुजराती फिल्म है, इक्कीसवीं टिफिन, इंटरेस्टिंग कहानी है इसकी। No सर,
नमस्कार। आ, कल हमने जब फिल्म स्क्रीन किया तो मुझे पता नहीं कि आप लोगों में से किसी ने देखा कि नहीं देखा, लेकिन जैसे मैंने तीनों डायरेक्टर्स को सुना और एक ही फीलिंग है, ये मेरी तीसरी फिल्म है एक्चुअली। 2015 में मैंने पहली फिल्म बनाई थी, तब से पैनोरामा के लिए हम लोग ट्राई करते हैं, तीसरी फिल्म में जाके नंबर लगाए। सो, <laughs> ये एक डिफरेंट फीलिंग है। 21वां टिफिन फिल्म के बारे में मैं बताऊंगा, उसके पहले मैं थोड़ी कुछ चीज़ें बताऊं, बताना चाहता हूं। ये फिल्म, अ, यूनेस्को ICFT Gandhi medal के लिए भी सिलेक्ट हुई है और इसके पहले तस्वीर, अ, साउथ एशियन फिल्म फेस्टिवल में सिलेक्ट हुई थी। W R P N, R P N, अ, एक अवार्ड है वो भी उसको मिला है। तो इतना रिकॉग्नाइजेशन हमको मिला, वो, अ, वो जितनी खुशी की बात है उससे ज़्यादा खुशी की बात मेरे लिए एक गुजराती के लिए क्या है वो मैं आपको शेयर करना चाहूँगा। फिल्म की बात तो आप मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन गुजरातियों को नॉर्मली लोग बिजनेसमैन की त-, बिजनेसमैन से जानते हैं। लोगों को पता है कि शेयर मार्केट वाले लोग होते हैं या फाफड़ा ढोकड़ा खमण। सो गुजराती का आइडेंटिटी सिंपल यही है। लेकिन मैं आप सबको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि बहुत अच्छे आर्टिस्ट गुजरात में है, लेकिन कभी वो, वो चीज़ बाहर नहीं आती because of lots of things. उसमें हम भी रिस्पॉन्सिबल है कहीं ना कहीं पे, एज अ स्टेट हम भी कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि ये शायद प्रायोरिटी में नहीं था आज तक, लेकिन गुजराती फिल्म के का रिप्रेजेंटेशन, जब मैंने IFFI का लिस्ट देखा तो चार मराठी फिल्म है, कन्नड़ा फिल्म होती है, अलग-अलग लैंग्वेज की फिल्म होती है, जबकि गुजराती एक ही फिल्म थी हमारी। तो मेरे लिए तो ये बहुत ही खुशी की बात है। लेकिन आ, मुझे कहीं ना कहीं, मैं अपने स्टेट में जाके बोलता हूँ, हमारे दोस्तों को, फिल्म मेकर्स को हम लोग आ, बोलते हैं कि हम लोग ऐसा ट्राई करें कि हमारा एटलीस्ट रिप्रेजेंटेशन हो, और वहाँ पे भी अच्छे अच्छे फिल्म मेकर्स है, अच्छी अच्छी कहानियाँ हैं। तो ये जो कहानी है इक्कीसवां टिफिन, वो मेरे दोस्त है राम मोरी, जिनको 24 साल की उम्र में साहित्य अकादमी का अवार्ड मिला था, और उन्होंने 14 स्टोरीज लिखी है, वो वुमेन सेंट्रिक स्टोरी है सब। उसकी ये दूसरे नंबर की कहानी है, बहुत ही सिंपल कहानी है। इक्कीसवां टिफिन, एक औरत है जिन सर ने अभी बताया कि उसमें उसका नाम नहीं है, सिर्फ हम उसको, मतलब उसकी लड़की उसको मम्मी बुलाती है, तो नाम हमने कोई यूज़ नहीं किया, क्योंकि हमारा एक बहुत वो कॉन्शियस डिसीजन था उसमें कि ये जो औरत सबके लिए सब कुछ करती है, मतलब ये सिंपल है कि भाई वो, वो किसी की माँ है, किसी की बेटी है, किसी की पत्नी है, लेकिन उसको नहीं पता कि वो अपने आप को खुद को भूल गई है, और सब, सब लोगों का कुछ ना कुछ करने में वो इतनी इन्वॉल्व हो गई है कि वो अपने आप को खो चुकी है, उसकी आइडेंटिटी लॉस्ट हो चुकी है, तो उसका नाम नहीं है फिल्म में। और कोई जब आता है, डोर पे नॉक करता है और उसको मिरर दिखा के बोलता है कि अपने आप को देखो, तो ये मतलब इसके इर्द गिर्द ये पूरी फिल्म है। बहुत ही simple intimate emotion, human emotion पे ये पूरी कहानी है। तो I wish कि आप लोग uh, देखेंगे, कहीं ना कहीं हम लोग भी रिलीज करने वाले हैं टेंथ ऑफ दिसंबर को। और मैं अगेन जूरी का सबसे पहले धन्यवाद करूंगा, यहाँ सब बैठे लोगों का धन्यवाद करूंगा कि आज हम लोग आपके सामने हैं। ये बहुत ही बड़ी खुशी की बात है हमारे लिए, क्योंकि गुजराती रिप्रेजेंटेशन हमको भी बढ़ाना है, आप लोग भी हमको सपोर्ट करना, क्योंकि वो चीज़ में हम लोग माइनॉरिटी में है। So thank you so much.
Thank you very much sir. Um, now I request all of you to kindly ask your questions. और हमारे चार जो डायरेक्टर्स हैं देश के चार कोने से हैं, तो इनसे जिस भी तरह से, और सारी कहानियां सहज सरल, नितांत सहज सरल, सब आपके साथ हैं, तो you please ask your question.
This is Mahesh from PIB. Uh, Nikhil ji, my first question is to you. Uh, first of all, congratulations for producing such a nice movie. It seems to have got great reviews. Uh, it, in Vancouver, one critic is calling it the Marathi art house cinema at its best. I would like to know what, what was your experience in, uh, directing almost three generations of Indian, uh, cinema? Uh, starting from Vikram Gokhale ji, uh, I think Jitendra ji seems to be your contemporary. So what was your experience in, uh, interacting with, uh, all those, uh, various generations?
Um, You know, it's um, one of the most like it's one of those feelings that I cannot really put in words. Uh, directing all these like stalwarts of the industry, it's a, a big star cast. It has uh, Mr. Vikram Gokhale, it has Mr. Sanjay Mone, Neena Kulkarni, Jitu, uh, Jitendra Joshi, Priyadarshan Jadhav. So a lot of uh, uh, Gauri Nalawade, Sakhi Gokhale. So it's a big star cast. Mohit Takalkar, the very uh, famous uh, theater director, is also playing a part in the film. So, um, you know, it is a great experience to direct such actors, especially Vikramji, because, uh, you know, he brings with him so much experience. Um, and, you know, his understanding of camera, like he has very little dialogue in the film. So to, you know, emote with his eyes, uh, I think it's a great performance. And then, uh, you know, down the generation ladder, I think somebody like Jitendra is such a impulsive, instinctive actor. To, you know, to bring him to the correct volume in terms of performance is a challenge. So I consider myself very fortunate um, to have been able to direct all these people in one film. Uh, मैं वैसे भी छः साल में एक फिल्म बनाता हूँ यार, तो ना <laughs> जितने बटोर सकूँ बटोर लेता हूँ मैं actors. So it was very nice to to work with all these people. Yeah.
I just had a correction to make.
Yes, please.
So, uh, I just realized that I uh, told in Indian International Film Festival. No, it's Innovative International Film Festival, which happens in, uh, Bangalore. It's done by the In- Innovative, uh, Film Academy. So I just had to. Uh, can you hear me? Okay. So also this is my debut feature direction. So this is also in the competition of, uh, debut, uh, feature film by a director competition. So I just have to make that correction.
Hi, uh, <clears throat> I'm Shamila from PIB. Uh, my question is to Sagar Puranik.
Yes, ma'am.
So this film is about a folk dance uh, form that is Dollu Kunita, which is slowly vanishing from Kannada. So the reasons might be urbanization, migration, etc., etc. But uh, I wanted to ask you, what is your opinion in general? Like people are losing interest. That is the one question. Second is what kind of message you uh, you want to give through the making of this film, and what all challenges you faced while making this film. Um, okay.
Uh, firstly, I don't think any art can be vanished. There are hundreds and thousands of people who are fighting, trying hard to keep things alive. It might not have the popularity that it had earlier. So it is going down. Uh, uh, the youth aren't paying much attention to it probably. Of course, urbanization is, and it's not wrong. See, it's, it's a clash. It's not wrong to go out to a bigger city for better earning.
But what my film does convey in the last is that you do all of that, no problem. But don't forget your roots. What has to be done if suppose uh, a small village has a tradition of, a, of an event, for an annual event, go back there, spend some time with your folks in your fields, in your jatre, what do you call jatre? Um, festival, a, a big festival sort of a event. And, sorry? Yatra, yeah, sorry, Yatra. Yeah, so don't forget your roots, and that's what I try to convey. My main point through the film Dollu is art has no rules. It is what uh, folk art, especially indigenous, it, it, you can create an art form tomorrow also. There's no rules and regulations. That is the vanishing part of it. The challenge, um, so technically I challenged myself in this film. What we have done is we have used progressive lensing in the film. So throughout uh, the story, till the pre-climax, I have only used wide lenses. Even the close-ups are shot in wide. The rural, entire, the, the village is shown beautifully. And as I come closer to the story, I come to a 50 and then I come to a tele lens. So it's it, it narrows down. As the story also narrows down, even my lensing narrows down. So you can feel that claustrophobic uh, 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 feel at the end of the film. Second is the um, point of view screenplay technique, which I don't think exists. I just made it up, which is only what my protagonist sees and hears is shown on the visuals. There are no subplots. There are no many, only B-rolls are different, but the film is primarily made through his perspective. So the visuals are only his. Next is um, how do you get professional drum dancers to act, and how do you get professional actors to uh, dance? So uh, in the team of 8 to 10 boys that who have uh, danced in the film, 6 of them were national level Dollu Kunitha performers, and we gave them acting classes for two, two, uh, two, almost one and a half, two months. And the two, three actors, two actors, professional actors, we trained them extensively in Dollu Kunitha art form for 2 to 3 hours every day for 1.5, 2 months. So it was excruciating for them. I'm sure they hate me, but I'm sure the result is seen on the film. And um, these are the challenges. Plus, COVID, the first wave was just done. It was it had just gone down, and uh, we had to shoot with 100 extras, 100 uh, junior artists. So it, it, it was it was scary because uh, old people were there, aged people. So it was very uh, uh, difficult to, to shoot. I mean, I wanted their safety to be utmost priority. So these were certain challenges that we had faced during.
I want to ask one more thing. Like, uh, are you planning to do anything further to, to uh, preserve this kind of, uh, the, at least this Dollu Kunitha, this art form?
Like I said, no one has to preserve this art form. Th- This will never die. There are uh, very senior people in the uh, Karnataka culture. Also, Karnataka has a Karnataka Janapada Academy, which is headed by Mata Jan- Manjamma Jogati. She is the first transgender uh, chairperson of any government body, and she recently won the Padma Shri. So when a person like that, uh, she is handling the academy, I'm sure none of the folk arts will die. She will do her best to keep it alive.
Uh, my question is to Mr. Shatrajit, uh, Shatrabit Paul. Uh, what is the message uh, conveyed by your uh, film?
Hindi English किसी में भी बोल सकते हैं।
हाँ, हाँ, ऐसा ऐसा तो कोई मैंने मैसेज नहीं डाला उसमें, मेरा बस एक सिंपल सी कहानी था, मैं बस अपने सिंपल स्टाइल में वही बताना चाहता था उसे, अलग से कुछ नहीं था। लेकिन हम तो सभी किसी ना किसी खोज में लगे रहते हैं, हर इंसान किसी खोज में है, ये ऐसा मुझे लगता है। कोई प्यार की तलाश में है, कोई काम की तलाश में है, कोई पैसे की तलाश में है। तो ये भी मेरे कहानी भी ऐसा कुछ खोज ही मीन करता है कि ये मेरा जो प्रोटागनिस्ट है वो, वो क्या ढूंढता है और क्या ढूंढ को उसे क्या मिलता है, यही है मेरा कहानी बस।
Nikhil ji, you spoke about long gaps between, uh, your two projects. Are they conscious or it's just happening?
It's a mix of both. Uh, <laughs> I'm also, I think, very lazy. But that's the honest answer. I can also give a very philosophical answer, but let's not do that. But <laughs> no, I'm lazy. I think I take a long time to write. Uh, and I keep doing different projects in the middle. So I'm not, uh, out of work, fortunately. So I, I did a Netflix original, uh, called Betaal, which was produced by Shah Rukh Khan and Blumhouse. Uh, so things keep me busy, but when it comes to feature films, I really feel that I should have something substantial to say. Um, unless I don't feel that, um, I don't really go for it. Also, it's a lot of work. Uh, these gentlemen on stage will know. So, so, uh, you know, to put yourself through that ordeal of making a film, I think your story really needs, you really need to care about what you want to say. Uh, but abhi, ugly film, I'm not taking that big a gap. It's, I think, 2 years, 2 years. Yeah. But, uh, now I'll start work, so it'll come out after 2 years. So, uh, <laughs>
अ, मेरा सवाल, अ, विजय गिरी सर से था। अ, सर, आपने, अ, जो कहानी च-, चुना है वो सेकंड कहानी था, और भी कहानी आपके सामने थे, अ, चुनने के लिए, लेकिन आपने वही कहानी चुना। तो क्या कुछ आपके लाइफ में कुछ, अ, ऐसा कुछ, अ, सिचुएशन आया था या फिर ऐसा कुछ सीन हुआ था जिसके वजह से आपने यही कहानी चुना जो 21 टिफिन का था?
एक्चुअली, अ, ये जो 14 कहानियाँ हैं तो उसमें से जो फर्स्ट कहानी है, अ, उसका, उसका नाम है टाइटल स्टोरी महोतू। महोतू का मतलब है ऐसा कपड़ा जो हम किचन में यूज़ करते हैं। तो इटसेल्फ वो रूरल बेस्ड स्टोरी है और वो जो ट्रेडिशन की वजह से जो वहाँ की औरतें उनको जो भुगतना पड़ता है उसके ऊपर थी, उस पर मैंने शॉर्ट फिल्म बनाया था। तो मैं थोड़ा क्रोनोलॉजी को फॉलो किया, उससे ज़्यादा कुछ नहीं सोचा था। बट हाँ, after Covid actually I was planning a bigger, uh, historical drama, After my Montoni Bittu, Montoni Bittu was the film which I released in 2019, and then I wanted to plan a historical drama, but uh, because of pandemic I couldn't do anything. और उसके बाद हम लोग तो गांव चले गए थे, तो गांव में खेतों में बैठ के मैं बस महाभारत पढ़ता रहता था। मैं नरेंद्र कोहली को ज़्यादा पढ़ता हूँ तो रिपीटेडली मैं उनको पढ़ता रहता था। और उस टाइम पे हम, मैं और राम इंटरेक्शन कर रहे थे कि यार कुछ करते हैं, फ्लोर पे जाना है। और गुजरात में मतलब सभी जगह पे लॉकडाउन था, तो हमारे वहाँ पे भी लॉकडाउन था। तो हम लोग जैसे अनलॉक वन हुआ तो अनलॉक वन में हमको लगा कि फिल्म शूट करनी है, लेकिन वहाँ पे परमिशन नहीं थी। हमारे पास तीस लोगों की क्रू को लेके आप शूटिंग पे जा सकते हो और सब कोविड प्रोटोकॉल फॉलो करना है आपको। तो फिर वो तो चैलेंज थी, लेकिन हमने बोला चैलेंज नहीं होगी तो करेंगे क्या, क्योंकि कोविड के बाद कुछ भी करके मतलब इसको रिवाइव करना था, हमको फ्लोर पे जाना था। और ये जो इक्कीसवां टिफिन है वो शॉर्ट स्टोरी, मतलब उसको शॉर्ट फिल्म की स्क्रिप्ट राम ने ऑलरेडी की हुई थी। हम लोग कुछ एक सीरीज प्लान कर रहे थे, तो मैंने उसको रिविजिट किया और मुझे लगा कि नहीं यार, इसको शॉर्ट फिल्म नहीं बनाना चाहिए, ये फीचर फिल्म की बात है, इसको हम अगर शॉर्ट फिल्म करेंगे तो इनजस्टिस होगा। और फिर वैसे हमने इसको सिंक साउंड में आठ दिन में कंप्लीट किया है और अभी कुछ भी पैचवर्क या डबिंग नहीं था। और ये फिल्म जब हुई तो जहाँ पे हम लोग शूट कर रहे थे वो कोविड के केसेस थे, माइक्रो जोन में थे, तो बहुत सारी चैलेंजेस वो टाइप की थी। सिंक साउंड था तो कंस्ट्रक्शन साइट्स चल रही थी, तो वो सब चीज़ों के चलते हमने ये फिल्म सात से आठ दिन में शूट किया है।
सर, अ, मैं आपके, अ, जिन्होंने कहानी लिखा है उनसे एक सवाल पूछना चाहूँगा। सर, ये जो कहानी आपने लिखी है उसका इंस्पिरेशन क्या था जो आपने इस, इस कहानी को आपने दर्शाया?
सो एक्चुअली, uh, इंस्पिरेशन ये 2013 में मैंने कहानी लिखी थी, uh, ये कहानी इक्कीसवां टिफिन। सो, uh, वही होती है कि हम अप्रिसिएशन जानते नहीं है क्योंकि वो हमारे, uh, खून में ही नहीं है। हम मम्मी को आज अच्छी रोटी बनी या बहन को आज चाय बढ़िया बनाई वो बना, बताना ज़रूरी नहीं लगता हमें, क्योंकि वो तो उनको पता ही है। पर कब कोई आके बाहर वाला बंदा जब आके बताता है आपके घर परिवार को और क्या वो चेंज आना शुरू होता है, तो आपको लगता है कि सिर्फ इंसान एक छोटे से अप्रिसिएशन के लिए तरस जाता है। तो वो मैंने हमेशा अपने आसपास देखा था। और हालांकि मैं हॉस्टल में ही पला बड़ा हूँ, तो हम तो बाहर ही खाना खाते थे किसी और के घर में, तो वो हमने नोटिस किया था, वो सारी चीज़ें वो दिमाग में थी और वहीं से कहानी हमें मिली।
Hello, uh, hi, I'm from PIB. My question is to Satrabit Paul. Uh, what is the major theme of your movie? And, uh, you said that it is based on, uh, real characters of your childhood from, uh, rural Bengal. So how did you fictionalize, uh, those characters?
मैंने इस फिल्म में जिन जिन ने एक्टिंग किया था, ये कोई एक्टर नहीं था, कोई भी एक्टर नहीं था। जो इसने आइसक्रीम बनाता है, मैंने उसको उसी का रोल दिया। बस दो एक्टर मैंने लिया था कलकत्ता इंड-, बंगला इंडस्ट्री से। एक तो मेरा प्रोड्यूसर है जो यहाँ पे बैठा हुआ है, जिसने मुझे बहुत सपोर्ट दिया। ये भी सिंग साउंड में मैंने बनाया इस पिक्चर को, ये भी आठ दिन में शूट हुआ। <laughs> और एक आदमी जो पेपर देता है, ये सब मैंने खोजा इन लोगों को कि कौन मेरे इस कैरेक्टर के लिए एकदम परफेक्ट रहेगा। ऐसा नहीं है कि वो एक्ट-, एक्टर हो ना हो, ऐसा कुछ नहीं था। ऐसा ही मैंने ढूंढा और उनको बोला कि आप मेरे, मैं एक मूवी बना रहा हूँ कि उसमें आप एक्टिंग करोगे, तो खुशी में राजी हो गया, हाँ क्यों नहीं करेंगे। तो इस, इस तरह से बन गया मूवी।
अ, माझा प्रश्न निखिल तुला आहे. अ, निखिल, तू गोदावरी बनवली आहे. गोदावरी आणि त्याच्या आजूबाजूचं वातावरण दाखवलं आहे, नाशिक दाखवलं आहे. गोदावरी बनवत असताना नेमकं डोक्यात काय विचार होता?
अ, दोन तीन गोष्टी होत्या. मुळात, अ, हा सिनेमा बनवायच्या आधी मी कधीच नाशिक पाहिलेलं नाही, त्यामुळे एक कम्प्लिटली नवीन शहर, अ, बघायला मिळणे आणि आपल्या पॉईंट ऑफ व्ह्यूने त्या शहराला प-, पडद्यावर दाखवणे ही एक वेगळी मजा आहे. अम, नदी, कुठलीही नदी असेल, अ, नदीच्या अवतीभोवती नेहमी एक शहर वसतं. म्हणजे नदी, नद्यांचं महत्त्व खूप आहे आपल्या संस्कृतीत आणि जगभराच्या, अ, संस्कृतीमध्ये नद्यांचं महत्त्व खूप आहे. त्यामुळे गोदावरीला दक्षिण गंगा म्हणतात. अम, आपला अक-, अवघा महाराष्ट्र आपल्या अंत्यविधी करायला गोदावरी नदीपाशी जातात. सो, अ, त्या नदीचं महत्त्व खूप आहे. आपल्या पुराणात त्याचं खूप महत्त्व आहे, कल्चरमध्ये खूप महत्त्व आहे आणि तिथे राहणारी माणसं खूपच, अ, त्यांची त्या नदीवर प्रचंड श्रद्धा आहे. अ, त्या नदीला खिडकीतनं बघून त्यांना बरं वाटतं आणि त्या नदीमध्ये खरंच काहीतरी मॅजिकल आहे. म्हणजे मी तिथे आता शूट केलं आणि मी आता सतत जात राहतो नाशिकला. त्यामुळे, अ, मनात हाच विचार होता की इथे राहणारी माणसं, त्यांचं जे आयुष्य आहे, अ, त्यांचे जे मुश-, मुद्दे आहेत, आणि मला नेहमी असं वाटतं, आणि ह्याचं पुढचं मी उत्तर इंग्लिशमध्ये देतो म्हणजे सगळ्यांनाच ते कळेल, कारण, अम, that I always feel that films should be a snapshot of a time and place, a very accurate snapshot of a time and place, because we are making a film today, but film is forever. So in like 2070, if somebody watches Godavari, I hope somebody does, When they watch that film, I want them to know how was Nasik in the year 2020. How are the people in Nasik in the year 2020? I think films are very important documentation, uh, which is lacking, unfortunately, in India. But that's a different subject. But, uh, so I always try to be very accurate in portrayal, and that portrayal is not limited only to how people look and what they're wearing, but how, what is the role of women in a society, uh, how are men, middle-aged men feeling, what are the, uh, conflicts within a family, because I think all of that is going to help the future generations in a way build on. So that was the idea, uh, behind making this film. And, uh, uh, the film, uh, is part of the international competition this year. So, um, I think in some way we have succeeded because maybe it is accurate. Um, तर असं खूप काय काय चालू होतं मित्रा मनात, असं करत करत झाला. आम्ही स-, यांचे आठ यांचे आठ मिळून मी सोळा दिवसात शूट केली आहे. <laughs> आणि माझी पण सिंक साऊंडमध्ये शूट केली आहे. सो <laughs> सो या
वाह.
पण आपण मुंबईत राहतो आणि मुंबई आणि मिठी नदी, मिठी नदीमुळे अनेक प्रसंग उभ-, उद्भवतात हे मुंबईकरांना माहिती आहे.
हां हम्म.
अशी डोक्यात काही संकल्पना आहे का मिठी नदीविषयी किंवा मिठी नदीच्या एकंदरीत प्रसंगाविषयी?
बरोबर. हे बघ, आता मी ना खूप कमी फिल्म्स करतो. आता मी एक एक नदी जर करायला लागलो, <laughs> हा
नाही, तू, अ, गोदावरीचं एक चांगलं चित्रण दाखवलं, पण आता माझ्या माहितीप्रमाणे मिठी नदी आणि त्याच्यामुळे मुंबईकरांना होणारा त्रास याच्यावरती एखादा चित्रपट तर आला असं माहीत नाही, तर असा चित्रपट निघू शकतो का, की ही कन्सेप्ट येऊ शकते का?
हा हम्म. चित्रपट कशावरही निघू शकतो, म्हणजे, uh, that's the beauty.
सर थोड़ा हिंदी थोड़ा इंग्लिश भी मिक्स करते जाइएगा ना, नो मराठी जो के ना, बट जिससे सब लोगों को समझ में आता जाए सर।
सर वो मेरे को मराठी में बोल, मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ सर. तो हाँ हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल. So the question is that he is asking me that there is a river, Mithi River in Bombay, which, uh, has a lot of problems for Bombayites. So am I plan? Is it possible to make a film on Mithi River? Um, it is possible. It is possible to make a film even on this press conference. We can make a film. Will I make that film? I, I don't think so, because I have one life, you know. <laughs> Already my parents are very mad at me. I don't spend time at home. So if I have to, if I start making a film on each river in India, then मतलब बहुत ही मुश्किल हो जाएगा life. But, uh, yeah, yeah, you're right. Uh, the, uh, rivers, pollution of rivers, it's not unique to Nasik or Bombay. It is unique to all of India and all of world. So it's a very universal subject. Uh, lots of films have been made, um, and I think it's an important, uh, subject. So yeah, I hope somebody picks it up.
तूच लिही ना यार, तू लिही, कोणाला तरी दे. Thank, thank.
So I'm Shakuntala Bharne from, uh, All India Radio. My question is for director Sagar Puranik. Uh, so your film for which you have been felicitated, Dollu, I just want to know the what was the what is the uniqueness you found while doing directing the film, and, uh, what is what's, uh, made you or in general the film as a success?
Well, thank you for calling it a success. First, uh,
Because when it comes for IFFI selection, it is a success, great success, international level, yeah.
it's, it, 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 it is, it's a great feeling. It's a great feeling to be sitting with these gentlemen here. Ma'am, uh, uniqueness. This was my debut feature direction. I didn't want to experiment much. I wanted to go old school filmmaking. My shots are the camera movements, the framing, the coloring, it's all old school, basic, because since it was my debut, I didn't want to experiment much. And, uh, it's, it's pure from the heart, organic storytelling. There was no agenda, there was no intention. It was just to tell a good story. I, um, it, it was a quick in and out, just like these men I shot for 25, 28 days. And, uh, it, it was a great, I, I had a great team. We faced with, uh, many difficulties. There were heavy rains. We shot in Shimoga district of Karnataka. It's almost always raining. So when on days where there were heavy production, we had about 80, 100 people and, uh, m-, artists and the cast. We were about 150, 180 people. That day it was outdoor shoot, and 3 consecutive days we planned. All the 3 days it rained, all the production went for a toss. And, uh, still my producer, Mr. Pawan Wadeyar, without saying a word, he said, we have to shoot in this location. We have got this opportunity. Don't worry, even if even more money is wasted, don't worry about it. Let's do this film. I had great support from my producer, my technicians, my actors. I had a great team, and only if, uh, there is a great team, I can sit here in front of you people. So I'm very thankful to them.
And you have succeeded to pass on the message what you really intended to pass through your film.
Through the film, like I mentioned earlier, ma'am, that, uh, so one more small incident I'll tell you wha-, how this topic came to me, urbanization.
Yeah.
So I was traveling in a, ca-, a cab in Bangalore. So the cab driver was complaining about the traffic in Bangalore without him realizing that he's a part of the traffic. So it, he's also the reason why there's so much of chaos in the city. And it's not bad, it's not wrong. Even I was there, it was because I was paying him. So we are all a part of this, you know, it's, it's, it's a loop. So that is when this idea struck me that we are complaining so much without realizing that we are the problem. So that is, that is when the, uh, uh, urbanization idea hit me. And I've seen my friends, uh, you know, when during my college days, they used to stay in cramped up small rooms. It's a, it's not even a 1 BHK, it's a one hall with a small kitchen. 5-6 boys stay there. I know the everyday struggle that they go through in the mornings to get ready, you know, for college. So I involved that also.
So these small, small instances helped me to create this entire story together. Thank you so much, ma'am.
My question is to Nikhil sir. So you are t- taking two years gap. Uh, does that help in getting ideas? And another question is, you are going to produce a film after two years. So just a part of curiosity, what the film will be about?
Uh, the next film?
Is it, yeah, two years you said, no, sir. The after two years, this is the longest gap you are taking for the next film.
Acha. No, no, this is the shortest.
<laughs> So can we know about something about the films as a part of curiosity?
Uh, I don't think this is a forum, but the film is called Rao Saheb, and uh, we'll start we'll start shooting soon. I think with, in time to come you'll know, but uh, but yeah, I hope I hope uh, it it comes again to IFFI. This is my consecutive second year to IFFI, by the way. So it's very nice. Last year I had produced a film called June, तो वो भी IFFI आई थी. अब uh, so yeah, hopefully it'll again come to IFFI, but I think it's too early to talk about it, and this is not the forum. We have other filmmakers, so out of respect to them, uh, we'll talk about that later.
Anyone else, please? Okay, thank you, sir. Uh, as uh, Mahajan sir said ki art is has no life, but uh, Paul sir said ki it makes new way of life. Thank you, sir. Thank you, Puranik sir. Thank you, Baba sir. और थैंक यू ऑल. हमारा आज का ये आप लोग यहाँ पधारे सर, और अभी आपसे बाकी लोग भी मिलेंगे और बाकी वन टू वन भी बात करेंगे। Thank you mess, thank you all.